राश्ट्रिये शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के, केंद्रिये शेक्षिक प्रोध्योगी की संस्थान द्वारा प्रस्तुत है, नमी कक्षा की हिंदी की पाठे पुस्तक शितिज में संकलित पाठ का वाजन, पाठ का शीर्षक है प्रेम चंद के फटे परिशंकर परसाई द्वारा लिखित एक व्यंग्य रचना है, मित्रो, आई ये जाने कि पाठ को सुनने से पहले हमें किन बातों का ध्यान डखना चाहिए, पाठ को सुनने से पहले अध्यापक को पाठ विशेश की जानकारी देनी चाहिए, अध्यापक को ये भी बताना चाहिए कि प्रस्तुत पाठ को सुनाने का उद्देश विद्यार्थियों के श्रवन कौशल का विकास करना भी है, पाठ को सुनते समय शुरूता कलाकार के प्रस्तुती करण पर विशेश ध्यान दें और प्रस्तुती की बारीकियों को समझें पाठ को सुनने से विद्यार्थी पाठ को बहतर तरीके से समझेंगे और उनमें मुखर एवं आदर्श वाचन के कौशल का भी विकास होगा पाठ को सुनने के बाद विद्यार्थियों को प्रोचसहित करना चाहिए कि वो स्वयम भी मुखर एवं आदर्श वाचन करें पाठ को सुनकर उन्हें जो कुछ अनुभव हुआ हो उसके बारे में कक्षा में सामूहिक चर्चा करें हिंदी के व्यंग लेखकों में हरिशंकर परसाई का नाम अग्रणी है परसाई जी की कृतियों में हसते हैं रोते हैं जैसे उनके दिन फिरे कहानी संग्रह रानी नाकफणी की कहानी तट की खोज उपन्यास तब की बात और थी भूत के पाउं पीछे बेमानी की परत पकडंडियों का जमाना सदाचार का तावीज शिकायत मुझे भी है और अंतमी, वाष्णव की फिसलन, तिर्ची रेखाई, थिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर आदी उलेखनिय है सामाजेक, राजनेतिक और धार्मिक पाखंड पर लिखे उनके व्यंगों ने व्यंग सहित के मानकों का निर्मान किया परसाई जी बोलचाल की सामाने भाषा का प्रयोग करते हैं और रचना के अनूठेपन के कारण तो उनकी भाषा एक अलग ही समाबांथती है प्रस्तुत है परसाई जी की व्यंग रचना प्रेमचंद की भटे जूते प्रेमचंद का एक चित्र मेरे सामने है पत्रिये के साथ फोटो खिचा रहे हैं सिर पर किसी मोटे कपड़े की टोपी, कुर्ता और धोती पहने है कनपटी चिपकी है गालों की हड़ियां उभर आई है पर घनी मूछें चेहरे को भरा भरा बतलाती है पाउ में कैन्वस के जूते हैं जिनके बंद बेतर्ती बंदे है लापरवाही से उपयोग करने पर बंद के सिरों पर की लोहे की पत्री निकल जाती है और छेदों में बंद डालने में परिशानी होती है तब बंद कैसे भी कस लिये जाते है दाहिने पाउं का जूता ठीक है मगर बाएं जूते में बड़ा छेद हो गया है जिसमें से अंगुली बाहर निकल आई है मेरी दृष्टी इस जूते पर अटक गई है सोचता हूँ फोटो खेचाने की अगर ये पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी नए इस आदमी की अलग अलग पोशाके नहीं होगी इसमें पोशाकें बदलने का गुण नहीं है ये जैसा है वैसा ही फोटो में खिच जाता है मैं चेहरे की तरफ देखता हूँ क्या तुम्हें मालूम है मेरे साहितिक पुर्खे कि तुम्हारा जूता पढ़ गया है और अंगुली बाहर दिख रही है क्या तुम्हें इसका जरा भी एहसास नहीं है जरा लज्जा, संकोच, जर जेप नहीं है क्या तुम इतना भी नहीं जानते कि धोती को थोड़ा नीचे खीच लेने से अंगुली डग सकती है मगर फिर भी तुम्हारे चेहरे पर बड़ी बेपरवाही बड़ा विश्वास है फोटोग्रेफर ने जब Ready Please कहा होगा तब परमपरा के अनुसार तुमने मुस्कान लानी की कोशिश की होगी दर्द के गहरे कुए के तल में बड़ी मुस्कान को धीरे धीरे खीच कर उपर निकाल रहे होगे के बीच में ही क्लिक करके फोटोग्राफर ने थैंक्यू कह दिया होगा विचित रही अधूरी मुस्कान ये मुस्कान नहीं इसमें उपहास है व्यंग्य है ये कैसा आदमी है जो खुद तो फटे जूते पहने फोटो खिचा रहा है पर किसी पराश भी रहा है फोटो ही खिचाना था तो ठीक जूते पहन लेते या ना खिचाते फोटो ना खिचाने से क्या भी करता था शायद पतनी का आग रह रहा हो और तुम अच्छा चल भाई कहकर बैठ गए होंगे मगर ये कितनी बड़ी ट्रेजडी है कि आदमी के पास फोटो खिचाने को भी जूता ना हो मैं तुम्हारी ये फोटो देखते देखते तुम्हारे क्लेश को अपने भीतर महसूस करके जैसे रो पढ़ना चाहता हूँ मगर तुम्हारी आखों का ये तीखा दर्द भरा व्यंग मुझे एक दम रोग देता है तुम फोटो का महत्व नहीं समझते समझते होते तो किसी से फोटो खिचाने के लिए जूते मांग लेते लोग तो मांगे के कोट से वर दिखाई करते हैं और मांगे की मोटर से बारात निकालते हैं फोटो खिचाने के लिए तो बीवी तक मांग ली जाती है तुमसे जूते ही मांगते नहीं बने तुम फोटो का मा तुने जानते लोग तो इत्र चुपड़ कर फोटो किचाते हैं जिससे फोटो में खुश्बू आ जाए गंदे से गंदे आदमी की फोटो भी खुश्बू देती है टोपी आठाने में मिल जाती है और जूते उस जमाने में भी पांच रुपए से कम में क्या मिलते होंगे जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई है और एक जूते पर पचीस सो टोपियान योचावर होती है तुम भी जूते और टोपी के आनुपात एक मूल्य के मारे हुए थे ये विडंबना मुझे इतनी तीवरता से पहले कभी नहीं चुबी जितनी आच चुब रही है जब मैं तुम्हारा भटा जूता देख रहा हूँ तुम महान कथाकार, उपन्या समराठ, युक प्रवर्तक जाने क्या क्या कहला दे थे मगर फोटों में भी तुम्हारा जूता फटा हुआ है मेरा जूता भी कोई अच्छा नहीं है यो उपर से अच्छा दिखता है अंगूली बाहर नहीं निकलती पर अंगूठे के नीचे तला फट गया है अंगूठा जमीन से घिस्ता है और पैनी मिट्टी पर कभी रगण खाकर लहू लोहन भी हो जाता है पूरा तला गिर जाएगा पूरा पंजा छिल जाएगा मगर अंगूली बाहर नहीं दिखेगी तुम्हारी अंगूली दिखती है पर पाउस रक्षित है मेरी अंगूली ढकी है पर पंजा नीचे घिस रहा है तुम परदे का मात्वी नहीं जानते हम परदे पर कुर्बान हो रहे हैं तुम फटा जूता बड़े ठाट से पहने हो मैं ऐसे नहीं पहन सकता फोटो तो जिन्दगी भर इस तरह नहीं किचाऊं चाहें कोई जीवनी बिना फोटो के ही छाप दे तुम्हारी ये व्यंगे मुस्कान मेरे होसले पस्थ कर देती है क्या मतलब है इसका? कौन सी मुस्कान है ये? क्या होरी काग गोदान हो गया? क्या पूस की रात में नील गाय हलकू का खेत चर गई? क्या सुजान भगत का लड़का मर गया चोंकि डाक्टर क्लब छोड़ कर नहीं आ सकते? नै, मुझे लगता है माध हो औरत के कफन के चंदे की शराप पी गया वही मुस्कान मालूम होती है मैं तुम्हारा जूता फिर देखता हूँ कैसे पढ़ गया ये मेरी जनता के लेख़क? क्या बहुत चक्कर काटते रहे? क्या बनिया के तगादे से बचने के लिए मील दो मील का चक्कर लगा कर घर लोड़ते रहे? चक्कर लगाने से जूता फटा नहीं है घिस जाता है कुम्भन दास का जूता भी फतेपुर सीकरी आने जाने में घिस गया था उसे बड़ा पच्थावा हुआ उसने का आवत जात पनहया घिस गई बिसर गयो हरी नाम और ऐसे बुला कर देने वालों के लिए कहा था जिनके देखे दुख उपजट है तिनको करबो परे सलाम चलने से जूता घिसता है फटता नहीं तुम्हारा जूता कैसे फट गया? मुझे लगता है तुम किसी सखत चीज को ठोकर मारते रहे हो कोई चीज जो परत पर परत सदियों से जम गई है उसे शायद तुमने ठोकर मार मार कर अपना जूता फाड लिया कोई टीला जो रास्ते पर खड़ा हो गया था उस पर तुमने अपना जूता आजमाया तुम उससे बचा कर उसके बगल से भी तो निकल सकते थे टीलों से समझादा भी तो हो जाता है सभी नदियां पहाड थोड़े ही फोड़ती है कोई रास्ता बदल कर घूम कर भी तो चली जाती है तुम समझादा खर नहीं सके क्या तुम्हारी भी वही कमजोरी थी जो होरी को लेडू भी वही नेम धरम वाली कमजोरी नेम धरम उसकी भी जन्जीर थी मगर तुम जिस तरह मुश्करा रहे हो उससे लगता है कि शायद नेम धरम तुम्हारा बंधन नहीं था तुम्हारी मुक्ती थी तुम्हारी ये पाउं की अंगुली मुझे से संकेत करती सी लगती है जिसे तुम घ्रनित समझते हो उसकी तरफ हाथ की नहीं पाउं की उंगली से इशारा करते हो क्या तुम उसकी तरफ इशारा कर रहे हो जिसे ठोकर मारते मारते तुमने जूता फाड़ लिया मैं समझता हूँ तुम्हारी अंगली का इशारा भी समझता हूँ और ये व्यंगे मुसकान भी समझता हूँ तुम मुझ पर या हम सभी परहस रहे हो उन पर जो अंगली छिपाए और तलुा घिसाये चल रहे हैं उन पर जो टीले को बरका कर बाजू से निकल रहे है तुम कह रहे हो मैंने तो ठोकर मार मार कर जुटा फाड लिया आंगूली बाहर निकल आई पर पाउं बच रहा और मैं चलता रहा मगर तुम आंगूली को ढाकने की चिंता में तलूए का नाश कर रहे हो तुम चलोगे कैसे मैं समझता हूँ मैं तुम्हारे फटे जूते की बात समझता हूँ आंगूली का इशारा समझता हूँ तुम्हारी व्यंग्य मुस्कान समझता हूँ प्रेम चंद के फटे जूते अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम आलेक हरी शंकर परसाई विशे समन्वे डॉक्टर चंद्रा सदायत और डॉक्टर माध्वी कुमार वाचन स्वर नीरज शर्मा और राज्ट्री त्रिवेदी तक्निकी निर्देशन सती शलाडे निर्माण सहयोग दाव दयाल चतुर्वेदी तथा निर्माण एवं तस्तुती अजीत होरो